लेकिन एक उधार्ण देता हूँ कि राहूल गांधी जी को लाइटनिंग स्पीड में डिस्क्वालिफाई किया गया और गुजराद के एक मेंबर अप पार्लिमेंट को तीन साल की सजा हो गई थी उसको सोला दिन में उसका पूरा डिस्क्वालिफिकेशन का रद कराके उसको पार्लिमेंट अटेंड करने दिया आप लोगों को मालूम होगा लेकिन एक को तीन साल सजा होने के बाद भी उसको पार्लिमेंट में अटेंड होने के लिए उसको विजाजत मिलती है लेकिन एक व्यक्ति जो सच बात किया है उसको lightning speed में disqualify किया जाता है 24 hours में उसका notification निकाला जाता है और जो MP एक सेडुकास के डाक्टर को मार के उसको punishment हुआ था और session court में उसका appeal reject हुआ था High court में उसका appeal reject हुआ था Supreme court भी उसको रहात दी कि उसको 5 लाग का दंड लगाया था ऐसे लोग attend कर सकते हैं और सच बोलने वाले attend भी नहीं कर सकते उनको Parliament से भार रखा जाता है तो इसी के उपर आप सोचिए कोन दमो किसके उपर डाल रहा है और किसको relief आज मिल रहा है